हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों आज 9 जून 2022 राजस्थान करंट अफेयर के टॉप 15 प्रश्न आज हम देख के चलेंगे, जो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाले हैं। इन 15 प्रश्नों को आपको अच्छे से करके चलना है, साथ साथ कोशिश करनी है कि आपके अभी ये याद हो जाएं। मेरे साथ साथ बोलना, रिपीट करना, साथ साथ याद करने की कोशिश करना। Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, वहां आप इसकी पीडीएफ भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि हाल ही में जल प्रदूषण की समस्या के समाधान हेतु किस जिले में जीरो लिक्विड डिस्चार्ज प्रोजेक्ट तैयार किया गया है? राजस्थान का कौन सा जिला है जहां पे जीरो लिक्विड डिस्चार्ज प्रोजेक्ट शुरू किया गया है? राजस्थान का पाली जिला इसका सही उत्तर होगा। कौन सा जिला है? पाली जिला, आपको ध्यान रखना है। कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि रणकपुर का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो रणकपुर का जैन मंदिर पाली में स्थित है, मथाई नदी के किनारे स्थित है, जिसका निर्माण जैन व्यापारी धर्नक शाह ने करवाया था। महाराणा कुंभा ने इसके लिए जमीन भी दी थी। जैन व्यापारी धर्नक शाह ने इसका निर्माण करवाया था। पाली में मथाई नदी के किनारे स्थित है। वैसे राजस्थान का पाली जिला ऐसा जिला है जो सबसे ज़्यादा जिलों के साथ सीमा बनाता है। राजस्थान के आठ जिलों के साथ ये सीमा बनाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला कि राजस्थान के ड्रोन से खेती करने की योजना हेतु कितने करोड़ रुपए सब्सिडी के लिए जारी किए गए हैं? देखो, ड्रोन से खेती करने के लिए 40 करोड़ रुपए सब्सिडी के लिए जारी किए गए हैं। कितने किए गए हैं? 40 करोड़ रुपए किए गए हैं। साथ साथ रिपीट करोगे, बोलोगे, अभी याद हो जाएगा। अगला कि राजस्थान सरकार द्वारा सिंगल यूज प्लास्टिक प्रोडक्ट्स का उपयोग कब से बंद किया जाएगा? देखो, इस तरह के प्रश्न एग्जाम में ज़्यादा बनते हैं। पिछले साल के पेपर उठा के देखना, इस तरह के प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। आपको ध्यान रखना है, एक जुलाई से बंद कर दिया जाएगा। कब से? एक जुलाई से। एक जुलाई 2022 आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन हमारे पास फर्स्ट सही हो जाएगा, एक जुलाई 2022। अगला है कि पहला राष्ट्रीय हवाई खेल नीति के अनुसार राजस्थान के किस जिले में हॉट एयर बैलूनिंग के लिए हवाई क्लस्टर विकसित किया जाएगा? राजस्थान के अजमेर जिले में विकसित किया जाएगा। राजस्थान का अजमेर जिला राजस्थान का हृदय स्थल कहलाता है, भारत का मक्का कहलाता है, धर्म नगरी कहलाता है, गरीब नवाज नगरी कहलाता है। आपको ध्यान रखना है। अजमेर के बारे में और हम बात करें, आपसे पूछा जाएगा कि अजमेर किसने बसाया था? अजमेर किसने बसाया, तब आपको ध्यान रखना है 1113 ईस्वी में अजय राज ने अजमेर बसाया था। अजय मेरू दुर्ग की जब आपसे बात करें तो आपको अजय पाल नाम ध्यान रखना है। अजय मेरू दुर्ग पूछे, अजय पाल आपको करना है। अजय मेरू दुर्ग, तारागढ़ दुर्ग भी जिसे कहा जाता है।
बीठली की पहाड़ी पर होने के कारण गढ़ बीठली भी उसे हम कहते हैं। बीठली की पहाड़ी पर इसलिए गढ़ बीठली भी कहते हैं, आपको ध्यान रखना है। इसका जो अंतिम दरवाजा है वो तारागढ़ के नाम से जाना जाता है, आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है बनते हैं, जैसे अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अजमेर में ही स्थित है। देखो विग्रहराज चतुर्थ था जिसे हम विसलदेव भी कहते थे, यहाँ पे एक संस्कृत पाठशाला बनाई थी, उसको तुड़वाकर कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहाँ पर अढ़ाई दिन का झोपड़ा का निर्माण करवाया था। पंजाब शाह की स्मृति में यहाँ पे ढाई दिन का उर्स लगता है, इसलिए इसे अढ़ाई दिन का हम झोपड़ा कहते हैं, आपको ध्यान रखना है। तो अजमेर के बारे में कुछ बेसिक डिटेल मैंने आपको बताई है जो आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है हमारे पास कि राजस्थान बजट 2022-23 में की गई घोषणाओं के अनुसार राजस्थान में कितने जिलों में सरकारी नर्सिंग कॉलेज बनेगी? अब राजस्थान के 33 जिलों में बनेगी। राजस्थान में कुल कितने जिले हैं? 33 जिले हैं और 33 जिलों में ही नर्सिंग कॉलेज बनेगी। देखो राजस्थान जीके का नॉलेज आपको बढ़ाना है, 33 जिलों के नाम याद होने चाहिए, आपको स्थिति पता होनी चाहिए, नीचे से लेकर ऊपर तक कौन से जिले आते हैं, क्रमशः आपको ध्यान होने चाहिए। जैसे राजस्थान के 33 जिलों की हम बात करें, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, सिरोही, बारा, कोटा, जालोर, राजसमंद, पाली, बाड़मेर, बूंदी, भीलवाड़ा, नागौर, अजमेर, टोंक, सवाईमाधोपुर, जोधपुर, जैसलमेर, करौली, दौसा, जयपुर, धौलपुर, भरतपुर, अलवर, सीकर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़। ये राजस्थान के 33 जिले हैं, आपको पता होना चाहिए इनके बारे में। अगला है कि हाल ही में 10 गीगावाट से अधिक सौर ऊर्जा क्षमता विकसित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। जो 10 गीगावाट से अधिक सौर ऊर्जा क्षमता विकसित करने वाला कौन सा बन गया है? हमारा राजस्थान राज्य बन गया है। कौन सा? राजस्थान राज्य बन गया है। भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान ही है। राजस्थान का कुल क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के क्षेत्रफल का दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। तो भारत का क्षेत्रफल कितना है? भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान के किस जिले में ऊँटनी के हल्दी युक्त दूध उत्पादों को लॉन्च किया गया है? मतलब ऊँटनी का हल्दी युक्त दूध यहाँ पे मिलेगा, किस किस जिले में शुरू किया गया है? बीकानेर जिले में शुरू किया गया है। ऊंट महोत्सव कहाँ का प्रसिद्ध है? बीकानेर का ही ऊंट महोत्सव प्रसिद्ध है, ये भी आपको ध्यान रखना है।
ऑप्शन फर्स्ट सही होगा। इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जो आपको ध्यान रखने हैं। राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ है? जोहड़ बीड़ बीकानेर में स्थित है। स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन है ये। उन्नीस सौ पचानवे में इसे स्वतंत्र अनुसंधान केंद्र बनाया गया। 2018 में राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान विश्वविद्यालय बनाया गया। 2008 में राजस्थान में भारत की पहली केमल मिल्क डेयरी बनाई गई। तो राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र जोहड़बीड़ बीकानेर करना आपको। ऊंट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? बीकानेर में ही मनाया जाता है। बर्ड महोत्सव पूछ ले तब भी आपको बीकानेर ही उत्तर करना है। पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा की गई अनुशंसा के अनुसार वर्ष 2021-22 के लिए शुद्ध ऋण सीमा राज्य सकल घरेलू उत्पाद की कितने प्रतिशत निर्धारित की गई है? चार प्रतिशत निर्धारित की गई है। ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा, चार प्रतिशत यहाँ पे निर्धारित की गई है। अगला प्रश्न है कि 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया। राजस्थान को किस वर्ष डब्ल्यू एच ओ ने तंबाकू निषेध अव्वल राज्य का पुरस्कार दिया, आपको बताना है। तो ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा, राजस्थान को 2019 में तंबाकू निषेध आपको अव्वल पुरस्कार दिया गया था। ऑप्शन फर्स्ट 2019 में राजस्थान को यह पुरस्कार दिया था। विश्व तंबाकू निषेध दिवस पूछे इकतीस मई आपको ध्यान रखना है। किसने दिया? डब्ल्यू एच ओ ने दिया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, आपको ध्यान रखना है। केंद्रीय आयुष मंत्रालय ने राजस्थान के किस व्यक्ति को फेलो ऑफ राष्ट्रीय आयुर्वेद विद्यापीठ से सम्मानित किया है? राजस्थान के किस व्यक्ति को किया है? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, प्रोफेसर अभिमन्यु कुमार को किया है, प्रोफेसर अभिमन्यु कुमार। केंद्रीय मंत्री श्रीपद यसो नाइक ने डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन आयुर्वेद विश्वविद्यालय जयपुर के कुलपति डॉक्टर प्रोफेसर अभिमन्यु को राष्ट्रीय आयुर्वेदिक विद्यापीठ से सम्मानित किया है। अगला है कि हाल ही में राजस्थान के किस लेखक को 21वीं सदी का अंतर्राष्ट्रीय श्रेष्ठ व्यंग्यकार चुना गया है? किसको चुना गया आपको बताना है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मनमोहन हर्ष को चुना गया है। मनमोहन हर्ष को चुना गया है। इनकी जो रचना थी वो पादुका उत्सव थी, पादुका उत्सव के लिए चुना गया है। ऑप्शन बी मनमोहन हर्ष। अगला कि राजस्थान के किस जिला कलेक्टर ने चिकित्सा स्वास्थ्य तंत्र को मजबूत बनने के लिए ऑपरेशन प्राणवायु ऑपरेशन चलाया है? तो ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा, राजस्थान का नागौर जिला। कौन सा जिला है? राजस्थान का नागौर जिला है, जो राजस्थान की कुबड़पट्टी भी कहलाता है। राजस्थान की कुबड़पट्टी भी इसे हम कहते हैं। राजस्थान का नागौर जिला आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। राजस्थान का चौदहवां चिकित्सा विश्वविद्यालय प्रशिक्षण व अनुसंधान केंद्र कहाँ शुरू किया गया है?
झुंझुनू में शुरू किया गया है, झुंझुनू में शुरू किया गया है। ताम्र नगरी के नाम से भी जिसे हम जानते हैं, राजस्थान के झुंझुनू जिले में किया गया है, जो शेखावाटी के अंदर आता है। सीकर, चुरू, झुंझुनू ये शेखावाटी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, आपको ध्यान रखना है। खेतड़ी का महल कहाँ है? झुंझुनू में है। इस खेतड़ी महल को देखकर ही सवाई प्रताप सिंह को हवा महल बनाने का विचार आया था, इसलिए इसे हम खेतड़ी महल को राजस्थान का दूसरा हवा महल भी कहते हैं, आपको ध्यान रखना है। अगला है कि राजस्थान राज्य प्राकृतिक चिकित्सा बोर्ड का गठन किया गया, इसके अध्यक्ष बनाए गए हैं। इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो इसके अध्यक्ष हम बात करेंगे चिकित्सा मंत्री बनाए गए हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा, चिकित्सा मंत्री इसके अध्यक्ष बनाए गए हैं, आपको ध्यान रखना है। और ऐसे अंतिम प्रश्न है हमारे पास, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के प्रयासों से तत्काल पासपोर्ट बनवाने की सुविधा हेतु पूर्ण पासपोर्ट सेवा केंद्र किस जिले में बनेगा, आपको बताना है। हम बात करेंगे ओम बिरला का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? उद्योग नगरी कोटा से है, कोटा से इनका संबंध है, तो इसका सही उत्तर कोटा ही हो जाएगा। कोटा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? कोटा चंबल नदी के किनारे बसा हुआ, आपको ध्यान रखना है। तो ये 9 जून 2022 राजस्थान करंट अफेयर के टॉप 15 प्रश्न हमने देख लिए। वापस रिवाइज मारो, अच्छे से इनको करो, आप कवर करो। पीडीएफ Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, अच्छे से इनको करके चलो। करंट अफेयर डेली पढ़ोगे, करंट अफेयर याद भी होगा, सभी जिलों के बारे में एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आपको बता के चलूँगा, काफ़ी चीज़ें आप सीख कर चलोगे। धन्यवाद।